हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल vastutips Gharelu Upchar में। यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज हम जानेंगे दिवाली में कौन सी चीज़ें घर में नहीं रखनी चाहिए, कौन सी चीज़ें घर में रखने से धन की हानि होती है। सनातन धर्म में ज्योतिष शास्त्र और वास्तुशास्त्र का महत्वपूर्ण स्थान है। आजकल दोनों प्रचलन में है। लोग हर कार्य को शुभ मुहूर्त में करते हैं, साथ ही घर में वास्तु नियमों का पालन करते हैं। इससे घर में सुख और समृद्धि बनी रहती है, साथ ही कार्य में सिद्धि प्राप्ति भी होती है। हालाँकि कुछ लोग वास्तु नियमों का पालन नहीं करते, इससे उनकी आर्थिक स्थिति बिगड़ सकती है। वास्तु जानकारों की माने तो घर पर अनावश्यक चीजें रखने से वास्तु दोष लगता है। अगर आप भी घर की सुख समृद्धि को बरकरार रखना चाहते हैं तो भूलकर भी घर में इन चीज़ों को ना रखें। टूटी फूटी वस्तुएं। वास्तुशास्त्र के अनुसार टूटी फूटी वस्तुएं नकारात्मक ऊर्जा को आकर्षित कर सकती हैं और ये घर के सकारात्मक वातावरण को भी प्रभावित करती हैं। दीपावली के शुभ दिन पर घर में किसी भी प्रकार की टूटी फूटी या क्षतिग्रस्त वस्तु रखना अशुभ माना गया है। मान्यता है कि ऐसी वस्तुओं के घर में होने से ही व्यक्ति को धनहानि और तनाव हो सकता है। कूड़ेदान। प्राचीन मान्यताओं के अनुसार दीपावली के दिन ही घर के अंदर कूड़ा इकट्ठा नहीं होने देना चाहिए, इसलिए घर के अंदर कूड़ेदान रखने की भी मनाही है। दिवाली से पहले ही घर के सभी कचरे का निपटान करना बहुत महत्वपूर्ण होता है। मान्यताओं के अनुसार घर के अंदर कूड़ादान रखने से नकारात्मक ऊर्जा आकर्षित होती है। पुरानी झाड़ू। ज्योतिष विशेषज्ञ दीपावली के दिन पुराने झाड़ू को हटाकर घर में नई झाड़ू लाने की सलाह देते हैं। पुरानी झाड़ू नकारात्मक ऊर्जा उत्पन्न करती है, जिससे घर की साफ सफाई और स्वच्छता प्रभावित हो सकती है। इसलिए दीपावली के दिन घर से पुरानी झाड़ू हटाकर नई झाड़ू रखनी चाहिए। मुरझाए हुए फूल या पौधे। ज्योतिष विशेषज्ञों के अनुसार दीपावली के दिन घर से सभी मुरझाए हुए पौधों को हटा देना चाहिए। मुरझाए हुए पौधे नकारात्मक ऊर्जा को आकर्षित करते हैं और घर के पूरे वातावरण को भी प्रभावित करते हैं। इसलिए दीपावली के दिन मुरझाए हुए पौधे या फूल घर से हटा दें।
अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए ताकि मैं रोज़ नई नई वीडियो आपके लिए ला सकूँ।